साल उन्नीस सौ अट्ठावन, देश का एक प्रसिद्ध शहर मुंबई। यहाँ एक प्रशासनिक सेवा के अधिकारी रहा करते थे। इन्हीं के घर एक लड़की का जन्म हुआ। लड़की का नाम रखा गया निवेदिता, उपनाम मेनन। वही निवेदिता मेनन जिसका किरदार The Kashmir Files में Pallavi Joshi ने प्रोफेसर राधिका मेनन बनकर किया है, जो ये डायलॉग बोलते हैं कहती है कि कश्मीर कभी भी भारत का अभिन्न अंग नहीं रहा। ये एक ऐतिहासिक तथ्य है। यदि इंडिया ब्रिटेन से अपनी आज़ादी के लिए लड़ सकता है तो कश्मीर क्यों नहीं। नमस्कार दोस्तों, Rang De Basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं Rajeev Choudhary. यदि अभी तक किसी ने फिल्म नहीं देखी तो भी इससे ये अंदाज़ा लगा जा सकता है कि निवेदिता मेनन का असली चरित्र कैसा होगा। वो देश की राजधानी दिल्ली में बैठी कश्मीर के अलगाववादियों की प्रवक्ता की तरह होती है, जो कश्मीर की आज़ादी की बात करती है। एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी के हजारों बच्चों को अपने ही देश के खिलाफ बरगलाकर कश्मीर को अलग देश बनाने की मांग करती है। देश के दुश्मनों और आतंकवादियों की पैरोकार की तरह काम करती है। वो इस तरह का नैरेटिव घड़ती है जिससे कि अलगाववादी किसी क्रांतिकारी की तरह नजर आने लगे और भारतीय सेना मानो वो तो पूरी तरह खलनायक की तरह दिखने लगे। फिल्म में राधिका मेनन की दलीलें सुनने के बाद ऐसा लगता है क्या ये सच है या फिर ये कोई काल्पनिक किरदार है, या फिर क्या सच में निवेदिता मेनन का ही किरदार अदा किया गया है। ऐसे कई सवाल सोशल मीडिया पर पानी के ऊपर बुलबुले की तरह तैर रहे हैं। लेकिन कुछ वीडियोज हैं जो इस बात की गवाही दे रही है कि पल्लवी ने जो किरदार अदा किया वो तो बिल्कुल उसी से मैच कर रहा है।
तो जब दुनिया भर में इलीगल ऑक्यूपेशन की बात हो रही है कश्मीर की, तो हमें सोचना चाहिए कि आज़ादी एक नारा उस तरह का नहीं है और मतलब बिल्कुल जायज़ नारा है।
इस वीडियो में निवेदिता ये कहती हुई नजर आ रही है कि दुनिया में माना जाता है कि भारत ने गैर कानूनी तौर पर कश्मीर पर कब्जा किया है। अक्सर ऐसे नक्शे प्रकाशित होते हैं जिसमें दिखा जाता है कि कश्मीर भारत का अंग नहीं है। देश में इस तरह की पत्रिकाओं को कभी जला दिया जाता है या फिर सेंसर कर दिया जाता है, जिससे वो हमारे पास पहुंच ही नहीं पाती। जब दुनिया भर में कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी कब्जे की बात हो रही है तो हमें सोचना चाहिए कि कश्मीर की आज़ादी का नारा गलत नहीं है, ये नारा एकदम जायज़ है। असल में ये वीडियो देखकर इसका जवाब कुछ ऐसे मिल जाता है कि जैसे कुतुब मीनार किसने बनवाई इतिहास में पढ़ा जाता है, लेकिन यह नहीं पढ़ा जाता कि सोमनाथ का मंदिर किसने तोड़ा था, कितनी बार तोड़ा, क्यों तोड़ा। इसके अलावा ये भी पढ़ा जाता है कि लाल किला किसने बनवाया, पर यह नहीं पढ़ा जाता कि मथुरा और काशी का मंदिर किसने और क्यों तोड़ा। ये भी पढ़ा जाता है कि औरंगजेब टोपी सील कर गुजारा किया करता था, लेकिन ये नहीं पढ़ा जाता कि सिखों के बच्चों के गर्दन किसने धड़ से अलग की थी।
तो इसी तरह ये बताया जाता है कि Nivedita Menon JNU की प्रोफेसर है, लेखक है। वो पॉलिटिकल थियोरी, फेमिनिस्ट थियोरी और इंडियन पॉलिटिक्स में स्पेशलाइजेशन रखती है। उसने gender and politics in India, feminist beyond the law समेत सीइंग लाइक ए फेमिनिस्ट जैसी किताब भी लिखी है। वो the economic and political weekly और कई अखबारों में लेख भी लिखती है। लेकिन ये नहीं बताया जाता कि उसके अधिकांश लेख सिर्फ हिंदू धर्म के विरोध पर लिखे जाते हैं। वो कश्मीर की तथाकथित आज़ादी की पक्षकार है। वो कश्मीरी अलगाववादी नेताओं से उतनी ही सहानुभूति और प्रेम रखती है जितना कि पाकिस्तान। रखे भी क्यों ना, भारत सरकार इसके लिए उसे मोटी तनख्वाह हर महीने प्रदान करती है एक बतौर प्रोफेसर के। वो भी ऐसी प्रोफेसर जो मार्च 2016 में JNU के भीतर ये कहती है कि भारत ने कश्मीर पर अवैध कब्जा कर रखा है। साथ ही इसी दौरान ये भी खबर आई थी कि प्रोफेसर मेनन ने जोधपुर के जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय में एक संगोष्ठी में देश की सेना, राष्ट्रीय ध्वज और भारत माता की तस्वीर के लिए इतनी विवादित बातें बोली थी कि यहाँ एकाएक माहौल गर्मा गया और आयोजक भी परेशान हो गए थे। दरअसल बताया जाता है कि Nivedita Menon को यहाँ अंग्रेजी विभाग की ओर से आयोजित एक संगोष्ठी में बुलाया गया था। जब प्रोफेसर मेनन मंच पर आई तो उन्होंने खुद को देश विरोधी बताते हुए अपना परिचय दिया। उन्होंने अपने विषय पर स्लाइड के साथ बोलना शुरू किया, जो पीछे प्रोजेक्टर से देश का नक्शा उल्टा दिखाया जा रहा था। कुछ देर तो हॉल में मौजूद प्रतिभागियों ने सोचा कि शायद गलती से लग गया होगा, लेकिन बाद में प्रोफेसर मेनन ने कहा, मेरे तो विभाग में भी उल्टा नक्शा लगा है, मुझे इस नक्शे में कोई भारत माता नजर नहीं आती। भारत माता की फोटो यही क्यों, इसकी जगह दूसरी फोटो होनी चाहिए। भारत माता के हाथ में जो झंडा है वह तिरंगा क्यों है? यह झंडा देश के आज़ाद होने के बाद का है, पहले ऐसा नहीं था, पहले इसमें चक्र नहीं था। मैं नहीं मानती इस भारत माता को। नक्शा ही नहीं, बाद में तो और आगे बढ़ी और कहा, सेना के जवान देश सेवा के लिए नहीं बल्कि रोटी के लिए काम करते हैं, उन्हें सियाचिन में भेजकर क्यों मरवाया जा रहा है। ये सब सुनकर वहां मौजूद कई लोगों ने आपत्ति की। उनकी बातें सुनकर हर कोई हैरान रह गया। इस पर वहां मौजूद इतिहास के रिटायर्ड प्रोफेसर एन के चतुर्वेदी ने आपत्ति जताते हुए कहा कि आपने देश को बहुत कोस लिया, अब अपना भाषण समाप्त करें। बहस बढ़ती देख आयोजकों ने टी ब्रेक की घोषणा कर दी। बाद में आयोजक डॉक्टर राजश्री राणावत ने सिंडिकेट सदस्य प्रोफेसर चंद्रशेखर चौधरी को सफाई दी कि प्रोफेसर मेनन ने ऐसी स्पीच के बारे में ऐसा पहले कुछ नहीं बताया था। आप उनके इस भाषण और स्पीच से अनुमान लगा सकते हैं कि ये कैसी शिक्षक रही होगी और पिछले करीब तीस सालों से उसने क्या पढ़ाया होगा, क्योंकि इसकी शिक्षा ही अजीब तरह से विध्वंसक लगती है। अगर हिसाब लगा जाए तो Nivedita Menon ने करीब सात साल दिल्ली विश्वविद्यालय के राजनीतिक विज्ञान विभाग में पढ़ाने का काम किया। इसके अलावा वो लेडी श्री राम कॉलेज में करीब पंद्रह साल पढ़ाने का काम कर चुकी है और बाद में साल 2008 में JNU की प्रोफेसर बनी।
यानी अगर मोटा सा हिसाब भी लगाया जाए तो डीयू में राजनीति विज्ञान विभाग में सात साल के लिए प्रति बैच डेढ़ सौ छात्र, इसके अलावा JNU में पंद्रह साल। मानसिक गणित या अपने सेल फोन कैलकुलेटर का उपयोग करते हुए वो एक अनुमानित आंकड़ा हजारों तक पहुंच जाता है। सोचिए हिंदू धर्म और देश के प्रति कितने छात्रों के दिमाग में ये जहर घोला होगा। करीब डेढ़ से पौने दो लाख रुपए हर महीने सैलरी लेने वाली इन प्रोफेसर महोदय ने कितना जहर फैलाया होगा। आज जो JNU की आज़ादी वाली ब्रिगेड खड़ी है वो किसने खड़ी की होगी। अब दूसरी बात Pallavi Joshi के किरदार की, यानी जब कोई एक खास तरह के मनोभाव में जी रहा हो, कश्मीरी हिंदुओं के दर्द में शामिल होकर उनकी पीड़ा महसूस कर रहा हो, ऐसे वक्त में अचानक उन भावनाओं के ठीक विपरीत दर्द देने वाले व्यक्ति का किरदार करना पड़ जाए तो समझिए उस कलाकार की स्थिति क्या होती होगी। यही हाल फिल्म The Kashmir Files में Pallavi Joshi का भी हुआ। एक फिल्म मेकर के रूप में अपने विषय की बेहतरीन प्रस्तुति तो की, दूसरी तरफ प्रोफेसर radika menon के किरदार में उन लोगों को उजागर किया जिन्होंने कश्मीर के खिलाफ नेगेटिव नैरेटिव घड़ा और आतंकवादियों की मददगार बने। पल्लवी के राधिका वाले किरदार को देखकर मानो नफरत सी हो जाती है। यही बात खुद पल्लवी भी कहती है कि मैंने जानबूझकर ऐसा किरदार किया, मैं चाहती हूँ हर भारतीय मेरे किरदार से नफरत करे। लेकिन सवाल ये है कि निवेदिता जैसे लोग ऐसा करने वाले और ऐसा नैरेटिव घड़ने वाले लोग इस भारत में ना केवल खुलेआम घूम रहे हैं बल्कि मोटी सैलरी भी ले रहे हैं। इसे शिक्षा का प्रसार करने की सैलरी कहे या देश विरोध करने की तनख्वाह, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।